नमस्कार दोस्तों, सीकर की जो लक्ष्मणगढ़ की जो घटना है वो पूरे देश को स्तब्ध कर दिया है। अकाल देश, अकाल मौत, कुछ भी कहें इसको। पहले ये कहा जाता था कि कभी किसी देश में ऐसी त्रासदी आ जाती है या फिर ऐसा कुछ घटना का जिक्र हो जाता है जैसा कई देशों में हुआ, अमेरिका में भी हुआ, भारत में भी हुआ, पाकिस्तान में भी हुआ, तो उसे अकाल देश घोषित कर दिया जाता था कि इस देश में अकाल आ चुका है, इसलिए इतनी मौतें हो रही है। यूं कहें कि लक्ष्मणगढ़ की ये घटना बहुत डरा देने वाली है, बहुत भयावह है। इसके पीछे की सच्ची स्टोरी क्या है कि लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी, 12 लोगों को अकाल मृत्यु का शिकार होना पड़ा, 30 लोग हॉस्पिटल में भर्ती है। यहां पर कांग्रेस के, भाजपा के तरह-तरह के नेता हॉस्पिटल में चले जाते हैं। आज इन्हीं मुद्दों पे हम बात करेंगे। क्या हॉस्पिटल में जाने से वो जिंदगियां वापस आ सकती है? क्या सरकारों के पास कोई ऐसा मापदंड नहीं है कि पहले इन चीजों को कंट्रोल किया जा सके? चलिए पहले करते हैं जिक्र इस घटना का कि आखिर ये घटना कैसे हुई। सालासर से एक बस रवाना होती है, उसके अंदर बहुत से यात्री हनुमान जी की परिक्रमा करके आशीर्वाद लेके अपने घर की ओर रवाना होते हैं। कई लोग विदेश से आते हैं, कई लोग मंदिर से आते हैं, कई लोग सालासर से ही आते हैं। किसी को कहीं जाना था, किसी को कहीं जाना था। एक सपना था कि धनतेरस का त्यौहार है, आज कुछ न कुछ नया करेंगे, परिवार के साथ बातें करेंगे। इसी बीच जो ड्राइवर होता है वो ड्राइवर काफी तेज गति में अपनी बस को दौड़ाता है। इस पर कई जो यात्री होते हैं वो कुछ बहस भी करते हैं, कुछ कहते भी हैं। यहां नोट करने वाली बात है कि आपने भी कभी बस में सफर किया होगा, लेकिन अगर कोई एक व्यक्ति बोलता है कि आप बस की एसी बंद कीजिए या इस बस, बस की खिड़की से मुझे प्रॉब्लम हो रही है, तो बाकी कोई भी सवारी किसी का भी साथ नहीं देती। अगर कोई तेज चल रहा है और उसमें से कोई विरोध करता है कि भाई इस बस को थोड़ा धीरे कर लीजिए, लेकिन वहां वो अकेला पड़ जाता है और कोई भी उसका साथ नहीं देता है। बस यही हमारी गलती होती है कि हम एक दूसरे का साथ नहीं देते। अगर उस बस में दो चार लोगों ने उस बस के ड्राइवर को रोका, तब बाकी अगर सवारियां अगर उन लोगों का साथ देती तो आज ऐसी घटना नहीं होती। Point number 1।
पॉइंट नंबर टू ये है कि जो कंडक्टर था वो हमेशा मतलब उसके साथ रहता है, लेकिन कभी उसे डर नहीं लगा। लेकिन पहली बार उसने ये कहा कि मुझे डर लगा, मैंने इसे रोका भी कि आप इतनी बस तेज मत चलाइए, लेकिन उसने बात को अनसुना कर दिया। पता नहीं क्या था उसकी जहन में, क्या चल रहा था उसके दिमाग में, क्या चल रहा था। ड्राइवर की हालात कैसी है ये अभी किसी को भी नहीं पता है। ना मीडिया में कोई रिपोर्ट आ रही है कि ड्राइवर, बस का जो ड्राइवर था वो घायल है या इस दुनिया में नहीं है, या वो क्या कर रहा है अभी, ये अभी तक बाहर खबरें नहीं आ रही है। हमेशा ड्राइवर को बचाने का प्रयास किया जाता है मोटर मालिक के द्वारा। चलिए ये बहरहाल अलग बात है, ये सूचना सामने आ भी जाएगी कि क्या हुआ और उसके पीछे वजह क्या थी। लेकिन जैसे ही लक्ष्मणगढ़ का जो पुलिया है, जिस हाईवे को वो सड़क जोड़ता है, तब बस अनियंत्रित होती है और अनियंत्रित होकर के बस उसमें इतनी खतरनाक तरीके से टकरा जाती है कि सबके मुंह है जो मुंह पर चोट आती है। सोचने योग्य ये बात है कि सामने जो होटल है, होटल के जो लोग हैं वो चाय बना रहे थे। अब होटल पे आपने भी चाय बनती देखी होगी। जब होटल में चाय बनती है तब उस गैस की आवाज इतनी होती है जिस पर चाय बन रही होती है, जिस चूल्हे पर, इतनी आवाज तेज होती है कि अगर आप पास में बैठे अगर बात कर रहे हो तो जो चाय बना रहा है वो आपकी आवाज नहीं सुन पाएगा। अगर मान लीजिए 100 मीटर दूर अगर कुछ बहस हो रही है और कोई पटाखा बम भी छूटा है तब भी उसे पता नहीं चलेगा, इतनी तेज आवाज होती है। लेकिन बस के टकराने की इतनी तेज आवाज थी कि उस चाय बनने की आवाज को धीमा कर दिया और वो बड़े खतरनाक तरीके से चौंक जाते हैं, भागते हुए उसके पास जाते हैं, देखते हैं खून के छींटे उस पुल के दीवारों पर निशान पड़े हैं। पूरे लोग स्तब्ध हो गए अचानक से कि आखिर ऐसा कैसे हुआ। सामने से अगर कोई साधन होता तो ये आंकड़ा मौत का ज्यादा जा सकता था, लेकिन गनीमत ये रही कि सामने कोई साधन था ही नहीं। पुलिया में इतनी तेज बस टकराने के बाद में जो विस्फोट हुआ है और जो आदमियों के होश उड़े हैं, आप सोच भी नहीं सकते कि पूरी की पूरी जिंदगियां मौत को अपने सामने देख रही थी। बार-बार रोकने के बावजूद बस का अनियंत्रित होना, पुल में टकराना, ये क्या संकेत देता है। जब पत्रकारों ने पूछा कि क्या हकीकत है, तब बताया कंडक्टर ने कि ये पंद्रह दिन पहले ही भर्ती हुआ है। पंद्रह दिन से इसने कभी कोई मिस्टेक नहीं की, लेकिन आज न जाने क्यों ऐसा लग रहा था कि आज हमारी जिंदगियां दांव पर है। इसे रोका भी, टोका भी, लेकिन इसने हमारी बातों को अनसुना कर दिया।
वजह क्या थी आखिर बात को अनसुना करने की, ये समझ से परे है। ये जांच का विषय है और जांच का जब विषय सामने आएगा तब पता चल जाएगा कि आखिर पंद्रह दिन पहले एक ऐसे युवक को ड्राइवर रखा जाता है जिसने बारह जिंदगियां छीन ली और तीस जिंदगियों को खतरे में डाल दिया। आखिर वो कहां काम करता था, किस बेस पर उसको लिया गया और आखिर ये क्या पॉइंट ऑफ व्यू थे जिसकी वजह से उसको इतनी बड़ी बस को सौंप दिया गया। अब हम घटना का जिक्र कर चुके हैं, अब हम आते हैं उन जिक्र पर जिस जिक्र का हमें आज फिक्र करना जरूरी है। मित्रों, घटना घटने के बाद में राजस्थान सरकार ने मुआवजे का ऐलान किया है। बहुत अच्छा कदम है ये। पीएमओ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी मुआवजे का ऐलान किया है, ये भी बहुत अच्छा कदम है। हम इस कदम का स्वागत करते हैं। लेकिन चाहे सरकार भाजपा की हो या कांग्रेस की हो, इतनी बड़ी घटना घटने के बाद में लोग लगातार उस चीज को देखते आते हैं और मुआवजे पर मुआवजा देते आते हैं। ये हमने देख हमने देख देख सकते हैं। ये चाहे सरकार किसी की भी हो, चाहे स्टेट में गवर्नमेंट किसी की हो, केंद्र में किसी की भी हो, कोई किसी से फर्क नहीं पड़ता मुआवजे का। ये हम एक तरह से मैं इसको नाटक कहूंगा, ये नाटक चलता आ रहा है। लेकिन क्या इतनी बड़ी घटना होने के बाद में किसी सरकार ने ये कदम उठाया कि अब रूल्स एंड रेगुलेशन कड़े होने चाहिए और अब ऐसी जिंदगियों को हम खतरे में नहीं डाल सकते? शायद किसी भी सरकार ने नहीं सोचा होगा। सोचा होगा तो वो कागज़ के टुकड़ों पर चंद लाइनें लिखी होगी, उसको पास किया होगा, अधिकारियों तक भेजा होगा और भेज करके उसको रद्दी के टोकरी में डाल दिया होगा। लेकिन क्यों ऐसा क्यों होता आ रहा है हमारे देश में? सबसे बड़ी विडंबना और अतिशयोक्ति मुझे बिल्कुल नहीं होगी कहते हुए कि हमारे देश में एक लापरवाही का तगड़ा सिस्टम बनता आ रहा है। अब इंटरसेप्टर की गाड़ियां हैं, स्पीड की गाड़ियां हैं, वहां पर कोई भी अनियंत्रित गाड़ी निकलती है तो उसको साइड में बुला लिया जाता है और उसको 100-200 रुपए में निपटा दिया जाता है। ये प्रत्यक्ष रूपी बात है। और ये घटना जो लूनकरणसर में है, लूनकरणसर के जो अभी वर्तमान में जो विधायक और जो मंत्री है वो खुद कह चुके हैं कि लोगों का हरेसमेंट किया जाता था इस सड़क पे, इंटरसेप्टर की गाड़ियां ऐसा काम करती थी। बीकानेर की बात कर रहा हूं मैं। ये आमतौर पर हर जगह बात होती है कि आपकी गाड़ी अगर ओवर स्पीड है, आपको साइड में लगाने के लिए बोला जाएगा, आप साइड में आएंगे, 100 या 200 रुपए देंगे और फिर चलते बनेंगे। लोगों में डर और खौफ नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। यहां पर जो सही आदमी है, जिसका सीट बेल्ट लगा हुआ है, जो नियंत्रित चल रहा है, उसको परेशान किया जाता है। आप कानून की धज्जियां उड़ाइए, आप 100-200 रुपए में कानून को खरीद सकते हैं, ऐसा लोगों का मानना है और ऐसा बुद्धिजीवी का मानना है। ये तभी इतनी बड़ी घटनाओं का अंजाम हमें देखने को मिलता है।
दूसरी बात यह है कि जब बस में किसी कंडक्टर को रखा जाता है तो उसका भी रिकॉर्ड चेक करना चाहिए कि आपराधिक रिपोर्ट तो नहीं है, क्या है इस पर मामला, ये कंडक्टर यानी कि इतनी ज़्यादा सवारियों को मेंटेन कर सकता है, इसको बोलने की तमीज़ तहजीब है या नहीं। ऐसा ही ड्राइवर के साथ होना चाहिए कि क्या उस ड्राइवर के बुद्धि में ऐसा भी एक जीवाणु विषाणु है जो वो कुछ भी हैंडल कर सकता है। लेकिन बताया ये जा रहा है आरटीओ की तरफ से कि ब्रेक फेल होने की वजह से ये हादसा हो सकता है, लेकिन सवारियां ये कह रही है कि वो पहले से ही तेज चला रहा था, तो इस बात का खंडन वो चश्मदीद कर चुके हैं। अगर ब्रेक फेल होती तो ऐसा काम नहीं होता कि वो पहले से तेज चला रहा, जब पहले से जब तेज चला रहा है तो सवारियां उसको टोक रही है, तो उसमें अगर ब्रेक फेल होते हैं या नहीं होते ये बाद का विषय है, लेकिन पहले विषय ये है कि उन सवारियों की क्यों नहीं सुनी। ओवर स्पीड बसों पर क्यों नहीं लागू होती? आप देखेंगे फतेहपुर के अंदर एक छोटा सा स्टैंड है, या तो वहाँ से कोई छोटा जो व्हीकल है वो निकल नहीं सकता, इतनी वहाँ बसें आ जाती हैं। ऐसा क्यों? जहाँ पर मर्जी करे वहाँ बस पार्क कर दी जाती है, ऐसा क्यों भाई? क्या बस वालों के लिए कोई कानून अलग से नहीं बना? क्या इनका एक अलग से स्टैंड नहीं बनाया जा सकता? वो सरकारी रोड है जिसमें से छोटे वाहन भी गुजरा करते हैं, ये बस वहाँ रोक देते हैं जहाँ पर पूरा वातावरण दूषित हो जाता है, वहाँ पर कई लोग घंटों तक वेट करते रहते हैं। और अगर मान लीजिए कोई बीमार हो तब क्या हालत होगी? बस तो वहाँ से एक इंच भी नहीं हिलेगी। तो इनकी ड्राइवरों को कोई डर ही नहीं है। एक्चुअल में तो ये बात है, सबसे बड़ी ये बात है कि ये भर्ती हो जाते हैं और भर्ती होने के बाद में इनको ये पता नहीं होता कि हमने जहां बस का ब्रेक लगाया वहां से पीछे करीबन 50 साधनों की लाइन लग चुकी है। ऐसा आपने भी कई बार दृश्य देखा होगा। ऐसे मापदंड तैयार होने चाहिए जिस मापदंडों की बुनियाद पर सेफ रह, रह, रह सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि हमने काफ़ी सोचने के बाद में, काफ़ी समझने के बाद में, अलग-अलग वीडियोस देखने के बाद में ये चीज़ नोटिस की है कि ड्राइवर को बहुत ज़्यादा जल्दी थी, या तो वो धनतेरस पर घर जाना चाहता था तो धनतेरस पर छुट्टी क्यों नहीं कर दी जाती, इनको क्यों कंपलसरी भेजा जाता है कि दिवाली जैसे मौक़ों पर या एक दिन की छुट्टी होती है, इनको क्यों ऐसे मौक़ों पर छुट्टी दी जाती है। इनको आज़ाद छोड़ देना चाहिए कि आप इतनी ज़िंदगियों को लेके जा रहे हो, कभी भी कोई भी जल्दबाजी नहीं करेगा। प्रथम दृष्टया हमें ये लग रहा है कि उसे घर जाने की जल्दी थी। क्यों? क्योंकि पंद्रह दिन से लगातार वो उसी बस में ड्राइविंग कर रहा है, कभी कोई शिकायत नहीं है, ये कंडक्टर भी कह रहा है। अगर पंद्रह दिन से वो लगातार सेफ ड्राइविंग कर रहा है तो आज उसकी क्या दिक्कत हुई कि वो इतना तेज़ गाड़ी चलाता? दिक्कत यही थी कि उसे छुट्टी नहीं मिली और वो घर जाने की कोशिश कर रहा था। ये जांच का विषय है और देख लेना आप, जांच में यही पाया जाएगा। किसी भी बस में सवारी करें, उससे पहले आप अपने आप को ये सिक्योर कर लें कि जिस बस में आप जा रहे हैं, क्या वो बस एक सरकारी बस है, रोडवेज बस है, क्या वो बस प्राइवेट अच्छी कंडीशन में है, प्राइवेट हो या रोडवेज हो, कोई भी हो, लेकिन क्या आपकी बस एकदम वेल ओके है, डिब्बा नहीं है, खटारा नहीं है, ये सारी चीज़ें आप देखेंगे। अधिकांश बसों के कागज़ भी नहीं होते, लेकिन फिर भी आरटीओ दो चार सौ रुपये लेकर के इधर उधर बातें कर देता है और कोई कार्रवाई नहीं करता। ये सत्य बात है, ध्यान रखना। जब आरटीओ की सख्ताई होती है और जब ऊपर से आदेश आते हैं तो कई बसों के हमने देखा है चालान काटते हुए। तो ऐसी बसों को आप चालान काटने की बजाय ऐसी बसों को सीज कीजिए जिनके कागज़ नहीं है, जिन बसों को चलने की सही स्थिति नहीं है, वो बसें भी आज सड़कों पर दौड़ रही है। यकीन मानिए, विश्वास रखिए, ज़िंदगी से बड़ी कोई बस नहीं होती। इसलिए आप खुद सतर्क रहें। आप जिस बस में सवारी कर रहे हैं, क्या वो बस बैठने लायक है, क्या वो बस सफ़र करने लायक है, ये आप तय कीजिए। मिलते हैं इसी अंक में और इसी मुद्दे पर। तब तक के लिए नमस्कार। आपका क्या विचार है आप ज़रूर बताएं। जय हिंद।